आज हम बात करेंगे कि different different types of material और different different type of pipe जो हम MEP system में और MEP वर्क में हम लोग यूज़ करते हैं, जैसे कि HVAC में और plumbing में और fire fighting में कौन कौन से पाइप यूज़ होते हैं वो मैं आज आप, आपको बताऊंगा। तो चलिए देखते हैं। फर्स्ट वन पाइप है स्टेनलेस स्टील। स्टेनलेस स्टील का पाइप हम लोग यूज़ करते हैं और उसके बाद आता है कास्ट आयरन का पाइप। कास्ट आयरन का पाइप भी हम लोग HVAC में यूज़ करते हैं। लेकिन फ्रेंड्स आपको ये पता होना चाहिए कि कास्ट आयरन का बहुत high coefficient of roughness value होती है, जिसको हम लोग सी से इंडिकेट करते हैं। C means coefficient of roughness. इसको हम लोग डिज़ाइन सेक्शन में यूज़ करते हैं और इसका कोएफिशिएंट ऑफ रफनेस ज़्यादा होने से हम लोग कास्ट आयरन को बहुत ही कम प्रेफर करते हैं। उसके बाद आता है कॉपर पाइप। कॉपर पाइप की सी वैल्यू बहुत ही कम होती है। इसका मतलब कॉपर पाइप का जो कोएफिशिएंट ऑफ रफनेस है वो बहुत कम होता है और ये हम लोग VRF system में यूज़ करते हैं कॉपर पाइप्स। उसके बाद आता है mild steel. Mild steel means जो हम लोग HVAC के system में यूज़ करते हैं, जैसे कि चिल वाटर piping में हम लोग ज़्यादातर माइल्ड स्टील और ब्लैक स्टील पाइप यूज़ करते हैं। शेड्यूल 40 के और शेड्यूल 60 के और शेड्यूल 80 के। ये डिपेंड करता है कि हम लोग किस system पे काम कर रहे हैं। ज़्यादातर हम लोग चिल वाटर system में माइल्ड स्टील और ब्लैक स्टील पाइप्स को हम लोग यूज़ करते हैं। उसके बाद नेक्स्ट वन पाइप आता है हमारा galvanise iron iron pipe. Galvanise iron pipe हम लोग fire fighting system में यूज़ करते हैं। ये सभी तरह के fire fire fighting system में हम लोग यूज़ करते हैं। और इसके बाद आता है PVC pipe. PVC pipe और यूपीवीसी पाइप हम लोग और सीपीवीसी पाइप हम लोग plumbing system में यूज़ करते हैं। जो जिस तरह के भी plumbing system होते हैं हम लोग उसमें पीवीसी एंड यूपीवीसी और सीपीवीसी पाइप इसी के टाइप्स है, इसको हम लोग plumbing system में यूज़ करते हैं। और इसके बाद आता है और एक नायलॉन पाइप। नायलॉन पाइप भी हम लोग plumbing system में यूज़ करते हैं। और इसके बाद आता है HDPE means high density polyethylene pipe. और इसके अभी दो टाइप्स होते हैं, LDPE means low density polyethylene pipe and medium density polyethylene pipe. ये सारे पाइप्स भी हम लोग plumbing system में यूज़ करते हैं। तो फ्रेंड्स मैंने अभी तक आपको जितने भी पाइप दिखाए हैं ये सभी पाइप हम लोग कॉमनली MEP system में यूज़ करते हैं। अगर वीडियो पसंद आया तो हमारे इस वीडियो को शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए। तो चलिए फ्रेंड्स हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।